फ्रेंड्स टेक स्मार्ट ट्रिफल फोर में आपका अश्दिक स्वागत है आज मैं आपको बहुत इंट्रेस्टिंग जान के देवादा उससे आप अपने साउंड सिस्टम जो ऑपरेट करते हैं उसमें आपको लेप्टोप लगाने की जरूत नहीं या आप किसी दूसरे और connect करने की जरुत नहीं सिर्फ आप अपने मोबाइल जो होता है आपके पास उस मोबाइल से ही आप पूरे system को Operate कर पाएंगे और बहुत अच्छी तरहीं से आप अपने प्रोग्राम को अंजाम दें पाएंगे क्योंकि आजकल गाने बहुत फास्ट फास्ट मांगते हैं, तो आप अपने पास एक या दो Android Mobile हैं, तो उससे आप पूरा प्रोग्राम बहुत आशनी से कर पाते हैं, तो इसके लिए आपको इस लीड की जरूत बड़ेगी, जिसमें एक तरफ Mobile की पीन लगती है, और एक तरफ आप अपने Amplifier या Mixer में आप इसे Connect कर पाएंगे, मैं आपको दो लीड बता रहा हूँ, एक में आपको Double Wire शो हो रहा है, जो काफी Heavy PIN है, और ये Simple PIN में आपको बता रहा हूँ, ये भी आपके इस प्रोग्राम में काम आ सकती है, तो इसको आप किस तरह से Connect करेंगे, उसकी जानगे दूँगा, तो इसमें आपको ये Amplifier शो हो रहा है, Amplifier साथ मैंने Mixer को Control किया हुआ है, Mixer से मैं अपने Sound System को Operate कर रहा हूँ, और Amplifier आप यहां शो कर रहे हैं, तो यहां पर आप देख पा रहे हैं, यहां से मैंने अप इसे On कर लिया है Mixer को, और यहां पर मैंने 5 नंबर जो Mixer का Fader है, उसमें मैंने वो जो Lead बताई थी, वो मैंने यहां पर लगा ली है, मैं इसे On कर देता हूँ, यहां ओन करने के बाद आप देख पा रहे हैं, यहां पर हमारे Light Blink कर रहे हैं, और यहां पर आप अपने Volume को जो भी Set करना चाहें, अपने गाने की Quality इसाब से Set कर लेंगे, और इस Fader को उपर करने से पहले, आपको मैं और भी जनकर दूँगा, तो यहां पर आप Mobile देख पाना है, Mobile मैंने इसे Connect कर लिया है, और यहां से मैं YouTube से गाना सेलेक्ट कर दा हूँ, अगर आपके File में अगर गाना पड़ा हुआ है, Memory Card में ग सेट कर लेंगे, ट्राबल बेस और Master को सेट करने के बाद, आप अपने Mixer में भी अपने Volume को सेट कर लेंगे बराबर, और इसके बाद आपको एक Man Important जान रखनी है, वो यह रहेगी, आपको अपने जो Mobile में जो आपने Connect किया है, उसके बाद आपको एक Option हता है, उसमें आपको Volume Full करना होगा, जैसे यहाँ पर मैंने Fader On कर लिया है, यही देखिए, यहाँ पर Fader पूरा On कर चुका हूँ में, और उधर से भी मैंने Amplifier का भी कर लिया है, और Mixer का Fader मैंने को लिया है, उसके बाद भी अगर आपको लगता है आवाज कमा रहा ही, तो आप अपने Fader को कम क करने के बाद, आपने Volume Mobile का जो Volume है, उसे आप फूल कर लेंगे, उसमें आपको permission देनी होगी, Volume Full के लिए तो यह फूल मिले कर लिया है, यह आपको यही तक 70% होता है, तो आप 100% कर लेंगे, 100% करने के बाद, आप अपने यहाँ से गाना प्ले कर लेंगे, जो गाना प्ले कर तो आपके speaker उठने की संभावन रहेगे, इस तीज का आपको जाना प्ले का option यहाँ पर शो हो रहा है, इसमें आपको left और right speaker के शो हो रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, बहुत अच्छी तरीके से आप इसे देख रहे हैं, तो यहाँ आपको आपके नीचे कर अगर सेंटर में रखते हैं, तो आपके दोनों speaker से लेंगे, बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे, और यह आपको चेनल 1 और चेनल 2 दोनों शो हो रहे हैं, जिसमें भी आप अपनी आवाज रखना चाहिए लग पाएंगे, तो यह अंदर ही अच्छी लगी हो और तो आ हमारे चेनल पर लाइक से लेंगे और गाने बहुत अच्छी तरीक चला पाएंगे, ऐसे ही वीडियो और देखना चाहिए तो आप ले लिस्ट के द्वारा देख पाएंगे हमारे इसी चैनल पर